किसानों की कर्जमाफी किसानों को shift होना चाहिए इन तमाम मसलों पर आज हम बात कर रहे हैं और हमारे साथ कुछ मेहमान भी इस वक्त जुड़े हुए हैं सीधा चलेंगे नंकिशोर जी यहां लगातार ये बात कही जाती है कि दो गुनी आय कर दी जाएगी किसानों की अगर यही हालात रहते हैं तो क्या आपको लगता है कि आगे आने वाले पात सालों में भी दस सालों में भी किसानों की हालत ऐसी होगी कि उनकी जो आय है वो दो गुनी हो सके मवजूद आय नहीं बलकि जो उम्मीद रखी जाती है उस आय से दो गुना कमाई किसानों की हो अनु जी आज के दिन अगर परिवार की पूरे की आमदनी देखे तो 22 रूपे पर आदमी एक दिन की आमदनी है यह अगर सम्माली सोजाएगी तो क्या होने वाला है अगर आमदनी बढ़ानी है तो जैसे बोधी दिन है हमित साजी के बेटे की बढ़ाई उस तरह से कोई आमदनी बढ़ाई तो पार बढ़े किसानों को मैं मैं आपको बड़ा इस्पष्ट करना चाहता हूँ कि किसानों को कोई बीज की खाद की किसी भी तरह की सबशीडी की आफशकता नहीं है किसान किसी से भीग मांगना नहीं चाहता किसान शिरफ ये चाहता है कि जो गौवर्णमेंट उसका समर्थन मुल्ले मानती है वो समर्थन मुल्ले उसको दे दे उसके बाद किसान को किशी के सामने हाथ फैलाने की जरूरत नहीं है रही बात हमारे दढ़ने की कल शे हम दढ़ना दे रहे हैं फिसले आठ सतर से चर्चा कर रहे हैं यूपी में चुनाव आते ही जब इन्होंने माफ कर दिया करजा राजस्तान में क्या तकलीफ हा रही है जब बीजे पी संकल प्यातरा में कहा गया है कि हम बारा पसलों को और समर्थन मुले इस रेड़ी में लाएंगे ये एक को भी नहीं लेकिया है उस पे ये क्यों नहीं विचार करते बहस की कई आवशक्ता ही नहीं है बिल्कुल इस पश्ट है कि तत्काली इन राहत के लिए आज की परिस्त कोई चारा नदर नहीं आ रहा है आज के लिए बिल्कुल और मदन जी यहां कर्ज माफी की बात है आप ही के मंतरी नेता हैं जो कहते हैं कि अगर किसानों का कर्ज माफ कर दिया जाएगा तो किसानों को इसकी आदत हो जाएगी यहां बैंकों से कर्ज लिया जाएगा उमीद किसान को उसकी फसल सही डंग से वो पैदा करे उसको इसका इसकी जानकरी दी जाए कि किस परकार का बीच काम में ले किस परकार की उर्वन समता उसकी बढ़ाए एक तो ये दूसरा उसके जो उपकर होते हैं इसको सब्सक्रा किया जाए तीसरा सीचैरी की सुविड़ा दी जाए वो हम कर रहे हैं हमने देखिए मैं आपको बदाओं गुजरात से नरुदा का पानी लाए हमने कर आए हमने पैसा दिया यही नहीं मरदा परिक्षन मदची आप कौन सी योजनाओं की बात करें इन्ही यो योजनाओं की बात किसानों को इसका कोई पायदा ने की हो रहा है आप सब लोग अपड़े आपको निरेंदर मोदी समझे लगे बड़ी प्रवप्रम होगी या किसान की उपज का जो उस पर खर्चा आता था उसमें कमी हुई है तो फिर डीजल के पैसे बीच में क्यों खा किसानों को मैं आपको बताओं यह जी चांदी जी मैंने अभी जो आपका ब्रेक वा विदाग्जी ने कहा डिबेट की साथ सब बनी रहे है इसलिए सुने और मैं भी आपको सुनू ताकि जबाव देखाऊ हूं हम आदरने विदाग्जी से पूछना चाहते हैं कि मानने मु मुख्य मंत्री जी ने 611 वादे की थे और उसके अंदर ये कहा था कि हम इन इन परसलों को मैंस्प के अंदर लेख आएंगे परदान मंत्री जी ने बीस फुरूई 2015 को हल्क नामा दे के ये कह दिया सुप्रीम कोड के अंदर कि हम ये जो लामान समूल है नहीं दे सकते मुख्य मंत्री जी ने सदन के अंदर ये कह दिया मान दिया हमारे विदायक नंदिक सोजी ने पूछा था पटल पे परसन का जबाब देते हैं उन्होंने कहा कि किसी भी इस तरह की पसलों को MSP के दाइरे में लाने के हमारे कोई परक्रिया नहीं है बार्टे जनता पार्ट बार बार इसना क्यों सोचना पड़ता है जहां पर उप्चुना होता है वहाँ पर मुख्य मंत्री जी पंदा दिन लगोतार वहाँ पर जाते हैं और जो मांगो वो गोस्टना करते हैं इस परदेश के किसान के साथ में सोतेला विवहार आकिर कब तक रहेगा ये आज देख वित्वर सोडा और सत्रा का जो था उसके अंदर सरकार ने 20,000 क्रोड रुपे का प्रीमियम नीजी कंपनियों को पे किया और उसके बदले किसानों को 6,700 कुछ क्रोड रुपे का मुआउजा मिला आखिर इन नीजी कंपनियों को 13,000 क्रोड रुपे का एक साल के अंदर लाम आखिर आप तो ट्रेक्ट को कॉमर्चिस सेक्रिजमेंट में ले जाना चाहते हैं किसान को किस परकार मुडर्णाइट इन्हों ने एक बात बड़ी सकते कहीं इन्हों ने कहा कि हमें किसानों के लिए चौद्री जी आपने अपने सवाल उठा लिए देगे समय सभी को मिलेगा बदन ची को भी पूरा समय दीजे चबाद देने के लिए जी चौद्री जी जरा रुकिए धैरे रखिये सब्सक्राइब कहीं आप बदन ची कहेंगे को पसल बीमा का जो लाब मिलता था उसको उने बढ़ाया रेट गुना किया पाज़ छेजार का 9 अधर लेकिन बदन ची वह पशल भी चाहिए तो पहुची नहीं पाता कि सानों तक आप जाहें उसकी मातरा कि प्रदा अब तो बिल्कुल मिल रहा है और यह कपी भी नहीं है जब किसान करजा लेता है तो करजा लेगा तो निच्ची तूरूप से उसका बीमा करवाई जाएगी ये बैंक बीमा करवाने जाएगा अपनी फसल सुर्ट सी तो करेगी ना बैंक इसमें कहा बिर्कत की बात है किसान यह अपना खुद की बिना लोन लिए करता है तो प्रिमियम बहुत जमा कराएगा तब ही कटेगा इसके अलावा नहीं कटेगा गलत जान कर इसका किसान को मत दीजिए जन्टा में भर्म करदा करने के कोई सिज मत कीजिए कभी भी ऐसा नहीं है कि किसान इती करजा नहीं ले तो उसका कोई बीमा का प्रीमियम कर जाता है कब भी नहीं करता है इस प्रकार की बात मत करिए किसान को यूरिया दे रहे हैं अगर किसान कर्स लेने के लिए जाते हैं तो बैंक उस कर्स पर भी उनसे कमिशन मारते हैं इससे अच्छा किसान सोचता है कि यहां साहुकारों से ही कम से कम उन्हीं से कर्स ले लिया जाए यहां बैंक कर्मी को भी देना पड़ेगा बाद में देना यहां बैंक को भी पड़ेगा तो यहां डबल डबल देने से अच्छा है साहुकार को ही दे दिया जाए इस तरह की सि किसान का पैसा कटता है लेकिन 80% लोगों को जो किसान है उना यही पता नहीं कि भीमा योजना है या नहीं है जो पैसा मिलता है कुछ लोग और ही खा जाते हैं कि 80% किसानों तक कुछ नहीं पहुचता है उसका कोई भी जो है उचित पिरबंधन नहीं है दूसरा कि जो किसान को रिण मिलता है बैंक से मिलता है और एक उसकी ऐसी पिर्किरिया है कि अगर ओवर्ड्यू हो जाता है तो उसकी recovery AJ revenue लगान की तरह से collector करता है और collector जो है किसान की जमीन को निलाम करके वसूल कर लेता है और किसान की जमीन जब निलाम होती है यह इतना दुखदाई होता है उसे आतवत्या की सिवा कुछ नहीं सुझता है तो एक जो पूंजी पती है उसके लिए तो रिण वसूली की वैवस्ता दूसरी है कोटों के द्वारा है उन्हें पकड़ भी नहीं बाते हैं कि जाते ही हाँ तुरंत जाके और उसकी जमीन निलाम कर दीजिये बहुत अच्छा है मतलब उसकी जो है लाखो रुपे की जमीन हजारों में करोडों की जमीन लाखों में चली जाती है और खईदने वाले तयार बैठे रहते हैं जो किसान का जो रिन है उसकी जो रिकवरी है उस सबसे अच्छी रिकवरी है उससे बैंक कोई लॉस में नहीं जाता अगर किसान के अपर रिन है अगर माफ करते हैं तो बैंक को कोई नुकसान नहीं है प्याज कम किया कि ने हैं यह बताऊ जो अलग हैं सबसे बड़ी समस्या किशान की है किशान की फसल का एक उचित प्रवनन सबसे बड़ी समस्या या है गgebaut किशान की फसला आती है उसको जो है आप किरिया करें और पूरा मूल दे उसको लावकारी मूल दे उससे आजी समस्या महीं दूर हो जाएगी लेकं उसको नहीं करना चाहते है लागत कम करेंगे तो फाइदा नहीं है आगर किसे कम की डीजल पे आज उसकिसने है चौदरी जी रुकी का प्रताप जी प्रताप पूरी कर ले पहने एक और है कि अभी जो मूले है हर चीज के बढ़े हैं किसी चीज पर कम नहीं हो यह पेट्रोलें के देखी है डीजल के देखी है लाइट के देखिये अभी सर्विश टैक्स बढ़ गया ultimate sub tax जितना भी है ये किसान के उपर पड़ता है किसान जो है 70% इस देश की आबादिया 70% उपभुखता है जो भी किसान purchase करता है हर चीज पर tax वो पे करता है तो जो tax आज GST लगा है उसका consumer सबसे बड़ा कास्ट कार होने के कारण सबसे बड़ा 70% consumer होने के कारण सबसे बड़ी जो मार पड़ी है उसको पड़ी है किसान को हर चीज महंगी ख़ईनी पड़ रही है और उसकी फसल का जो आई है GST लगा बाद में उसके पहले जो है सशे में उसकी फसल भी गई अब हर चीज महंगी उसको ख़ईनी पड़ रही है तो किसान आत्वस्ट्या नहीं करेगा क्या करेगा आज किसान का स्टेटस क्या है आज फूर्थ किलाज जो सर्विस गवर्मेंट में करता जो करमचारी है उस जैसा भी कास्ट कार का गाउं में जाके देखिए अब से प्राइस इंडेक्स के हिसाब से उसकी आमदनी आप बढ़ाएं उसको वो मूल दे उसकी फसल का जिससे के वो अपना गुजारा आज के मिनीमम जो फूर्थ किलास का स्टेटस है कम से कम उस पर अपना गुजारा कर सके बिल्कुल जो अभी गुजारा है उसमें अपने बच्चों को सर्फ सरकारी स्कूल में पढ़ाया जा सकता है बच्चों की आगे पढ़ाई के लिए कुछ नहीं हो सकता अपने खाने तक के लाले पढ़ जाते हैं सिर्फ इतनी ही आई अभी तक बढ़ पाई है प्रताब जी और हम सपने देखते हैं कि दो गुणा आयो हो जाएगी जिसके घर में कोई सरकारी करमचारी है इसका मतलब यह नहीं कि सरकारी करमचारी है इसलिए उसकी किसी किसान की आप अच्छी है लेकिन जो सिर्फ जो है खेती पर आस्वित है उसकी हालत बिल्कुल अच्छी नहीं है आज कोई बच्चा खेती नहीं करना चाहता अगर ऐसा समाज हो गया कोई खेती करना नहीं चाहेगा तो हमारे देश की क्या स्थिती होगी अब सिधी वैसे ही बन रही है जी प्रताप जी जो अहालात है से देखने के बाद हर कोई माइग्रेट कर रहा है लोग दूसरे शहरों में जा रहे हैं नौकरी मज़बूरी करना रिक्चाड होना समान उठाना लोग ज्यादा असान समझते हैं बरस्पत की किसान ही की जाए आप बलकुल सही बात कर रहे हैं नंकिशोर जी यहां किसान की कहने हैं कि आप अपने लाइफस्टाइल को देखिए आप बाकी चीजों पर कितना खर्श करते हैं आप ट्रैवलिंग पर कितना खर्श करते हैं आप तमाम चीजों पर खर्श कर किसान के आए बढ़ाने का एक मातर और अथा तरीका जो है वो उसको समर्थन मुले मिलना है यह मैं आपको बार-बार कह रहा हूँ अभी आप का बात कर रहे थे कि वारती जनता पार्टी किसान के लिए क्या कर रही है पिछले साल के जो रिकोर्ड है ग्यारा प्राइवेट प्लेयर्स जो है ग्यारा प्राइवेट इंशूरेंस कंपनी को इन्होंने हजारों करोड रुपे का मुनाफ़ा दिला किसान की अहलत है उसकी लाखू रुपे की पसल का इंसॉरेज्स का कवर्नोट भी इसको नहीं क्यां इंसॉर्म किसान को तो पता ही नहीं रहता उसका प्रीमियम ले लिए जाता है स्टेट गॉर्मेंट प्रीमियम दे रही है शेंटल गॉर्मेंट दे रही है तीनों से मिलके और प्राइवेट कंपनिया मज़े से कमा रही है ये कौन सा तरीका है मैं आपको बताऊं आज अपना राजस्टान पर देश जो है वो पूरे वर्ड की आदि मस्टर्ट पैदा करता है सरसों सरसों में राजस्टान पर देश अफल पूरे देश में की दूनिया वर्मे आफल है और इनोंने बजाय सरसों का समर्धन मुल्ले देने के साथ हज़ार करोड रुपे का गत सालों में ओईल जो है वो इंपोर्ट किया है अगर ये इंपोर्ट नहीं करते या थोड़े किसानों को सरसों का अधसा पैसा मिलता तो इससे ज्यादा बढ़िया और क्या होता सुजाव शिदा सा है जो मोधी जी ने कहा था है समर्तन मुले इसे डेट गुना पे खरीदे कि वो खरीदिया क्यों आप ठूक के चाट रहें क्यों नहीं खरीद रहें इसका जबाब दीजिए ना क्यों आप प्राइवेट इंस्योरेंस करों कमाने का वोका दे रहें क्यों कौन शी महंगाई महंगाई तो बढ़ेगी ना किसान के ओपर किसान के पूंग्रेस के निता यहां पर वैचे हुए ने जब केंडर में आपकी सरकार रहती है तब भी किसानों के यहाल रहते हैं और आप मौझूदा सिदी में भी सरकार राज्य में भी उसी पार्टी की है और यहाल है तो कैसे बदलेगी सिदी किसान को देने का कोशिद की यह मैंने किया हमने यह भी किया कि उसके ब्याज की रेट कम हो यह भी हमने किया किसान अपना माल गंडरन में रख सकता है यह प्र देंक रूप्या लेता है हमने यह पी किया किसान अपने पड़ान में पचास पचास लाग रुप्या है प्रदी इप पंचाहट में दिया ताकि वो खशे किसान को दाब भंडरन की में व्याएंगें सब्सक्राइब करेंगे आज भी एक्यान में पैसा पर यूनिट हम पैसा ले रहे हैं बिजली की रेट हमने नहीं बड़ाई है कि किसान की जो उस पर लागत है यह जी जी का सवाल है कि क्या अब यह जो अभी विधान सभा में चल रहा है किसानों की कर्द माफ होगा है कि हम तयार है कि हम तयार हैं पचास-पचास-जार रुपया तो लाप देने के लिए अपने तो गोशना भी की है अरे गोशना अमाले आप और लिए आप अल्गा करो यहने केवल चिल्ला ओ यह बार ठीट है क्या सदन में आपको चंताने किसलिए बेजाए यहां इसलिए बेजाए के आप सर्चा करो अपने दिमाग से सलाथ ओ अपना दिमाग का उप्योंग करो इसलिए आपको बिजाए बेजाए बिजाए बेजाए करने के लिए हम किसान की लागत कम करेंगे यह करने के लिए अब आगे क्या किस तरह से आगे आंदॉलन आप लेकर बढ़ेंगे कैसे विवश्किया जाएगा सरकार को अनुजी इस सरकार की लागतार आंदॉलन करेंगे अभी सदक के लागता है उसके बाद सब्सक्राइब ने जाना पड़ेंगे लागता है इस तरह शेकल इनको काला कानून वापिस लेना पड़ा परवर सभीती को बेजना पड़ा वह यालत किसानों इमानुट्री श्कार की जोने वाड़ी है जी चौद्री जी आप कहें अनुजी कंग्रेस कटी बग है किस्तान की संपुन करदमाफी के लिए एक चीज़ दूसरा यहाँ पे विदाहिक जी बैठे है राटोर साथ वरिष नेता हैं क्या मामनी मुक्य मंत्री की इजाज़त के बिना ये बता सकते हैं कि हम किसानों का इतना करदा इस तैस समय के अंदर माफ कर देंगे हम इनसे जब दे दो महिने पहले जब किसान के साथ में वार्ता होती है आगे कॉंग्रिस का क्या कदम होगा देखे सरकार की मजबूरी थी सदन को भुलाना सरकार अगर इसके परती गंभीर होती तो सदन की नेता मानने मुक्य मत्री हुँ सदन के अंदर होती और सरकार का दाइस वबता है कि वो सदन को चलाए सरकार की कोई एनुसंसा नहीं हम सदन सदन डिजोल हो सकता है लेकिन कॉ प्रताप जी एक सुजाव आपसे चाहेंगे सरकार को विपक्ष को आप देना चाहें जो हालाद अभी बने हुए है उसे देखकर कि देखिए मेरा सरकार के लाओ कुछ नहीं है कि दोनों पक्स बैठकर किसानों की जो समश्याएं है उनको सुल्जाने का तोनों मिलके सरम करें और जो समश्याएं किसानों की है उनके लिए रिज़क नहीं निकलेगा ऐसे उनका हल निकाले और सुरत मेरे ये भी है कि सुरत जो है किसानों को जो रिनवाफी का लाब जो तुरत दिया जाए और फिर देर काली नहीं की जो समश्याएं है उनके लिए एक मात्र विकल्प बचता है प्रदाब जी जो समय की कमी है बहुत बहुत शुक्री आप चारों मैमानों का हमारे साथ जुड़ने के लिए क्या कर्जमाफी से सारी समस्याएं हल हो जाएंगी इन सवालों पर विधान सभा के अंदर बाहर भी चर्चा की जरूरत है चर्चा की माध्यम से ही यहां विकल्प निकलेंगे लेकिन क्या सरकार यहां सिर्फ राजनीती विपक्ष पारजो दावा किया जाता है कि राजनीती की मद्दे नजर ये तमाम हंगा में किये जाते हैं क्या राजनीती किसानों पर हावी पड़ रही है क्या किसानों की मांगों को जायस नहीं माना जाए देखना होगा कि सरकार आगे क्या कुछ करती है इस मसले को लेकर विल्हाल के लिए बस अतना ही नमस्कार